कितना सुन्दर पुस्तक है ना, सुन्दर आवरण है, सजाय हुए प्रिष्ट है किन्तु क्या आई ये सत्य में अध्भुत पुस्तक कहलाने की पात्र है क्या इसमें जो लिखा है वो सत्य है, प्रेणा दाई है, हमारे लिए मुल्यबान है कैसे निश्चे लिया जाए इस बात का अब आप सोचेंगे कि सीधी सी बात है, आवरण को देख के पुस्तक की गुणवत्ता कैसे जानी जा सकती है इसके लिए तो आपको उसे पढ़ना होगा, उसे समझना होगा, समय देना होगा है ना? विल्कुल उचित सोच रहे हैं आप, बस अश्चिरी की बात यह है कि पुस्तक के विश्यमें आप ये सारी बाते जानते हैं किंतु किसी व्यक्ति के विश्यमें आप ये सारी बाते मन में नहीं लागा कि व्यक्ति का मूल्यांकन भी उसके वस्त्रों से उसके शारीरिक रूप से उसकी सुन्दर्ता से नहीं किया जा सकता उसके लिए आपको उस व्यक्ति को पढ़ना होगा उसे समझना हो उसे समय देना होगा पर हम क्या करते हैं पहनावे रंग सुन्दर्ता को देखकर आकर्शित हो जाते हैं उसे प्रेम समझ बैठने हैं और आए दिन कोई न कोई यह कहते सुनाई देता है कि उसकी प्रेम कहानी सपल नहीं हो पाई उसे चल मिला इसमें दोश किसी और का नहीं स्वयम आपका आपने उस व्यक्ति को समय नहीं दिया आप आपने उस व्यक्ति के विचार नहीं परके प्रेम दोख्षण में बनने वाला पकवान नहीं है इसका स्वात चकनी के लिए आपको जीवन भर का समय देना पड़ेगा तो समय दीजिए एक दूसरी के रूप से नहीं आत्मा से जुड़ी निश्य थी मन प्रसनता से कह उठ प्रेगा रधेरा